च सेवेंटी वन बात टुगेदर। वही रात के दो बजे बज चुके थे। कबीर अभी भी आयशा के ऊपर था। वही आयशा भी थक के चूर हो अपनी आंखें बंद कर कबीर के नीचे आहें भर रही थी। तभी उस रूम में फ़ोन रिंग की करने की आवाज़ आती है, जो बैग के पास ना हो नाइट स्टैंड पर रखा हुआ था, जिसे कबीर की नीली पेनी आंखें नाइट स्टैंड पर रखे फ़ोन को घूरती है। वही कबीर एक नज़र अपने नीचे थकी हुई आयशा के पसीने से भीग लाल चेहरे को देख उसके माथे को चूम उसे अलग हो जाता है। वो बेड नीचे उतर नाइट स्टैंड की ओर बढ़ जाता है। वही आयशा कबीर के अलग होने से अपनी थकी अध खुली आंखों से डिम लाइट की रोशनी में कबीर देख रही थी। तभी कबीर बिना आयशा की ओर देख अपनी डीप वॉइस में बोला, princess I think you are looking me, you want more. लगता है तुम्हारा अभी जी नहीं भरा, जिससे सुन आयशा तुरंत अपनी नजरें कबीर से फेर लेती है। उसका चेहरा इस वक्त लाल पड़ चुका था, उसके में हिलने तक की ताकत नहीं थी। वो कबीर सौ गाली देते हुए अपनी आंखें मूंद बेड पे वैसे ही बेसुध हो सो जाती है। वही कबीर के फेस एक्सप्रेशन इस वक्त इमोशन लेस थे। वो नाइट स्टैंड से फोन को उठा स्क्रीन में शो हो रहे नाम को देखता है, जिसमें रोहन नाम शो हो रहा था। कबीर फोन पिक कर अपने कोल्ड वॉइस सिर्फ हमम बोलता है। तभी फोन की दूसरी तरफ से रोहन बोला, बॉस वंश सिंघानिया मैम को दो दिनों से पागलों की तरह पूरे शहरों में ढूंढ रहे, हर होटल कपूर के हर विला फार्म हाउस सभी जगह उनके आदमी हर जगह फैले हुए, जिससे सुन कबीर कोई जवाब न दे। कबीर अपने कदम आगे बढ़ा, उस रूम के बड़े से ग्लास विंडो के पास खड़े हो अपनी गहरी नीली ठंडी आंखों से चांद को देख उसके फेस पे टेढ़ी मुस्कान आ जाती है। तभी कबीरा अपने सर्द आवाज में बोला, हम ससुर जी को अपना काम करने दो, बस नजर रखो ससुर जी पे। इतना बोल कबीर जैसे फोन कट करने को होता। तभी रोहन बिना झिझक बोला, एक और बात है बॉस, हमने सुना है आर्यन सिंघानिया मैम के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल रहा है और उन्हें मैम के कॉलेज के बाहर और सिंघानिया विला के बाहर भी इन दो दिनों में देखा गया है, जिससे सुन कबीर के फेस एक्सप्रेशन डार्क हो जाते हैं। वह अपने हाथों की मुट्ठी बना अपने फोन पर पकड़ टाइट कर देता है। वो अपने सर्द आवाज में बोला, उसकी इतनी औकात। कबीर कपूर की प्रिंसेस पे अपनी नज़र फिर से उठा देखने की कोशिश, लगता है अपनी पिछली मात भूल गया है। उस पर नज़र रखो, उसकी पल पल की खबरों की इंफॉर्मेशन मुझे चाहिए। प्रिंसेस की सिक्योरिटी टाइट हो जानी चाहिए, उसके सामने एक परिंदा भी पर न मार सके, जिसे सुन दूसरी तरफ से रोहन रिस्पेक्ट से बोला, जी बॉस।
कबीर फोन कट कर नाइट स्टैंड पर वैसी फोन को बेदर्दी ढंग से फेंक बेड पे सो रही आयशा की तरफ बढ़ चलता है, जो इस वक्त उसी हाल में बेफिक्र हो सो रही थी जिस हाल में कबीर उसे छोड़ कर गया था। कबीर बेड पर वापस जा लेट आयशा नेट पीठ को घूरता है, जो उससे कुछ दूरी पर बेफिक्र हो सो रही थी। तभी कबीर आयशा को अपनी ओर एक झटके में खींच उसे अपने शरीर से चिपका लेता है। वहीं आयशा दर्द अपनी हल्की आंखें खोल कबीर को घूर के देखती है, जिसे देख कबीर अपने कोल्ड वॉइस में बोला, प्रिंसेस तुम्हें हर रात मेरा साथ इसी तरह सोना होगा। जिसे सुन आयशा खुन्नस में कबीर सीने पर मार अपना सर रख अपने दोनों छोटे छोटे हाथ कबीर के कमर पर लपेट अपनी आंखें मूंद लेती है। वो बहुत थकी हुई थी इस वक्त। वही कबीर अपने और आयशा के दोनों के बदन को ब्लैक ब्लैंकेट से ढक देता है। कबीर की आंखों में इस वक्त नींद नहीं थी। वो चैन से सो रही आयशा के चेहरे को अपने अंगूठे से सहला रब कर रहा था। कबीर आयशा के फेस के हर फीचर को अपनी अंगूठे से रब करते हुए अपने अंगूठे को उसके सूजे हुए होठों पर ले जा टच कर सहला अपनी डार्क वॉइस में बोला, प्रिंसेस तुम सिर्फ मेरी हो। अगर तुम्हें किसी ने भी मुझे दूर करने की कोशिश की तो वो कबीर कपूर की पागलपन की आग में तबाह होगा। इतना कह वो अपने दोनों मजबूत हाथों की पकड़ आयशा के नाजुक कमर पर टाइट कर देता, जिससे आयशा की नींद में ही दर्द से आह निकल जाती है। सुबह का वक्त, कबीर का मास्टर बेडरूम। कबीर जिम से वर्कआउट कर अपने रूम में एंटर करता है। इस वक्त कबीर ने सिर्फ ब्लैक ट्राउजर पहना था। उसकी अपर बॉडी पर कुछ भी नहीं था। उसके हाथों में एक मिनी ब्लैक टॉवल थी, जिससे वह अपने स्वेट को पोंछ रहा था। कबीर इस वक्त काफ़ी ज़्यादा है हॉट एंड अट्रैक्टिव लग रहा था। उसके मैसी बाल इस वक्त उसके माथे पर आ रहे थे। उसकी आठ एप्स और ब्रॉड चेस्ट पर स्वेटिंग की बूंदें चमक रही थी। वही कबीर नीली आंखें इस वक्त बेड पर सो रही आयशा पर थी। कबीर बेड के करीब जाता है, आयशा को सोता हुआ देखता है जो इस वक्त पर बेदर्दी ढंग से पेट के बल पर सो रही थी। उसकी नेक्स्ट पीठ विजिबल थी। कबीर आयशा को घूरते हुए अपनी कोल्ड वॉइस में बोला, प्रिंसेस वेकअप, सुबह आठ दशमलव शून्य शून्य बज रहे हैं। वही ऐसा लगा आयशा के कानों में जैसे एक चू तक की आवाज़ ना गई हो। वो आराम से वैसे ही सो रही थी, जिसे देख कबीर आयशा को घूरने लगता है। इस वक्त कबीर ने थोड़ी ऊंची आवाज़ में बोला, I said princess wake up. जिसे सुन आयशा अभी भी नहीं हिलती नहीं, जिसे देख कबीर बुरी तरीके से आयशा की ब्लैक ब्लैंकेट बाहर दिख रही नेक पीठ को घूरने लगता है।
तभी अचानक से आयशा की चीख निकल जाती है, क्योंकि कबीर ने एक झटके से आयशा को बैग खींचते हुए अपनी गोद में उठा लिया था। वही आयशा अपनी नींद से भरी आंखें खोलने की कोशिश करते हुए कबीर को देखती है। जब उसकी नज़र कबीर की नज़रों से जा मिलती है तो वो कबीर को घूर के देखने लगती है, जैसे वो कबीर को कच्चा ही खा जाएगी। वही कबीर अपनी इमोशनलेस नीली आंखें वॉशरूम की ओर कर अपने इमोशनलेस एक्सप्रेशन के साथ वॉशरूम की ओर बढ़ देता है। तभी आयशा उसकी गोद में छटपटाते हुए बोली, थर की आशु ये मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? जिससे सुन कबीर भावभीन हो बोला, we are going to bath together. जिससे सुन आयशा की आंखें बड़ी हो जाती है। वो कबीर की गोद में छटपटाते हुए बोली, नहीं नहीं, मुझे तुम्हारे साथ नहीं नहाना, तुम मेरे साथ फिर से एक नंबर के थर की हरकतें करोगे, मुझे नहाने नहीं देते। जिससे कबीर के चेहरे पर कोई एक्सप्रेस नहीं आता। वह सीधा वॉशरूम का गेट खोल आयशा के साथ वॉशरूम में एंटर करता है। इस वक्त वॉशरूम का माहौल बिल्कुल शांत था। बाथटब में आयशा कबीर के गोद में बैठी हुई थी। वह दोनों इस वक्त गर्म पानी के बॉडी वॉश के झांक में डूबे हुए थे। वही कबीर के हाथ आयशा यहाँ वहाँ छू रहे थे। कबीर आयशा को बॉडी जेल लगाते हुए अपने सख्त हाथ उसके सॉफ्ट पेट से हो ऊपर की ओर बढ़ा है, जिसमें महसूस कर आयशा अपनी आंखें छोटी कर कबीर के हाथों को घूरते हुए पकड़ बोली, थरकी आशु तुम फिर से क्या कर रहे हो? पहले तो कबीर आयशा के यूं हाथ पकड़ने से आयशा छोटे हाथों को घूर रहा था, लेकिन आयशा की बात सुन टेढ़ी मुस्कान लिए बोला, I am giving your proper bath. च सेवेंटी टू प्रिंसेस, तुम मुझे अब हमेशा मेरे पास चाहिए। इस वक्त रोड पर काली करों का काफिला एक साथ चल रहा था। वहीं उन सभी करों के बीच एक रोल्स रॉयस कार के अंदर का माहौल इस वक्त काफ़ी शांत था। सिर्फ कबीर के लैपटॉप के कीबोर्ड को टाइप करने की टिक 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 आवाज़ आ रही थी। कबीर अपनी इमोशंस लेस नज़रों से लैपटॉप की स्क्रीन को देख अपने ऑफिस से रिलेटेड वर्क कर रहा था। वही आयशा कबीर से कुछ दूरी पर विंडो से चिपक बैठ बाहर का नज़ारा देख रही थी। तभी आयशा विंडो से बाहर देखते हुए बोल, आशु हम कहाँ जा रहे हैं? वही कबीर अपनी नज़रें लैपटॉप की स्क्रीन से ना हटा बोला, आवर हाउस। जिसे सुन आयशा कबीर की ओर देखती है। कबीर की नज़रें अपनी ओर न पा उसे लैपटॉप की स्क्रीन को देखता पा वो झल्ला सी जाती है। वो जब से कर में बैठे तब से कबीर लैपटॉप में घुसा हुआ था। Ashu, you ignoring me. Kabir बिना आयशा की ओर देख अपनी इमोशनलेस आवाज में बोला, princess I am doing something important work, don't disturb me, if you want chocolate.
वो इतना ही बोल पाया था। तभी कबीर की आंखें छोटी सी हो जाती है, क्योंकि उसकी गोद में हल्की फुल्की सी आयशा बिन बताए गुस्से से एक झटके साथ कबीर के गोद में जा बैठ चुकी थी। कबीर घूरते हुए आयशा को देखते हैं जो उसे अपने छोटे से लाल चेहरे के साथ गुस्से में घूर के देख रही थी। कबीर एक हाथ से लैपटॉप को एडजस्ट कर आयशा के गुस्से से लाल गालों को अपने सख्त हाथ से रब कर कोल्ड वॉइस बोला, व्हाट हैपेंड प्रिंसेस? जिसे सुन आयशा गुस्से से अपना मुंह फुल पाउट कर कुछ बोलने वाली होती है तभी उसे लैपटॉप की स्क्रीन से रोहन की आवाज़ आई, बॉस बॉस। जिसे सुन आयशा डे से पीछे पलटने वाली होती है। तभी एक मजबूत हाथ आ आयशा के छोटे से सर को पीछे से पकड़ अपने सख्त सीने से लगा लेता है। वही कबीर की आंखें इस वक्त सर्द थी। वो लैपटॉप की स्क्रीन को अपनी जलती नज़रों से घूर रहा था। वही लैपटॉप की स्क्रीन में जितने भी वीडियो कॉन्फ्रेंस कॉल में दूसरे बड़े कंपनी के लोग मीटिंग कर रहे थे, कबीर की सर्द निगाहें खुद पर देख अंदर तक कांप जाते हैं। उनकी नज़रें इस वक्त डर से नीचे थी। वही उन्होंने सिर्फ आयशा की बैक व्यू ही पिच कलर के फ्रॉक में दिख रही थी। कबीर बिना कुछ देख या बोल अपने सर्द एक्सप्रेशन के साथ लैपटॉप की स्क्रीन को एक हाथ से बंद कर देता है, जिसे कॉल की दूसरी तरफ वाले लोग को अपनी जान में जान आई थी। उन्हें यकीन नहीं हो रहा था। द ब्लैक ईगल किंग जिसके नाम भर से पूरा एशिया कांपता है, उनके साथ कोई लड़की वो भी उनसे इस लहजे बात कर सकती है। उस लड़की की स्वीट पर गुस्से से भरी आवाज़ सुन उन सभी को उस लड़की देखने का क्यूरियोसिटी हुए, लेकिन वो देख पाते इससे पहले कबीर ने कॉल कट कर दिया था। वही कबीर आयशा को अपनी मजबूत बाहों में कैद में कर उसे अपने सख्त सीने चिपका कुछ पल अपनी गहरी नीली आंखों से आयशा को छटपटाते हुए घूर के देख रहा था। आ, छोड़ो आशु, मुझे सांस नहीं लिया जा रहा। आ, कबीर अपनी बाहों में छटपटाती हुई आयशा को देख घूरते हुए अपनी सर्द आवाज में बोला, princess what are you doing nonsense. Ayesha Kabir के मजबूत बाहों से जबरदस्ती अपना चेहरा निकाल हाफते हुए बोली, आशु डर लग रहा है, डेडा को क्या बोलूंगी, दो दिन से मैं कहाँ थी और मेरा फ़ोन वह भी कहाँ है। वो मुझे एक रात के लिए भी कहीं नहीं जाने देते अपने गार्डों के बिना, अगर मैं उन्हें नहीं मिली होगी पता नहीं।
सब मुझे कहाँ ढूंढ रहे होंगे, जिसे सोच सोच मुझे घबराहट हो रही है। आयशा को ऐसा पैनिक करता दे कबीर के फेस इमोशन डार्क हो जाता है। वो अपना एक हाथ आयशा की गालों पर रख अपने अंगूठे रब कर कोल्ड वॉइस में बोला, don't be panic princess, I am always with you. इतना के वो उसके सॉफ्ट होठों पर अपने सख्त होठ रख अपने दोनों हाथों में आयशा चेहरा थाम किस करने लगता है। वही आयशा भी कबीर को दूर न कर अपने छोटे हाथों को कबीर के गालों पर रख कबीर के बियर्ड को सेहला किस में साथ देने लगाती है। आयशा कबीर के निचले होंठ सक कर रही थी लाइक लोलीपॉप, जिसे कबीर आंखें मूंद महसूस कर रहा था। वो आयशा का माइंड डिस्ट्रैक्ट कर रहा था। तभी आयशा कबीर को किस करते हुए बाइट कर लेती, जिसे देख कबीर की आंखें छोटी हो जाती हैं। वो घूर के आयशा को देखता है, जो उसके होठों में सब कुछ भूल भूखे बिल्ली सी लगी हुई थी। कुछ देर बाद कबीर उसके माथे पर एक लाइट किस कर देता है। उसके छोटे से सर को अपने सख्त सीने से फिर लगा लेता है। कुछ ही देर में कबीर की कार दिल्ली के सबसे पोश इलाके में एंटर करती है, जहां दो ही विला थे, एक कपूर तो दूसरा सिंघानिया की। वहां की सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा टाइट थी। वही आयशा का ध्यान विंडो के बाहर था। कबीर उसके बालों को सहला रहा था। तभी आयशा देखती है कबीर की कार सिंघानिया विला से आगे निकल रही थी, जिसे देख आयशा कबीर की गोद में छटपटाते हुए बोली, Ashu stop stop the car, villa पीछे छूट गया। वही कबीर आयशा की बातों पर कुछ ज़्यादा रिएक्ट न कर भावहीन था। वही कबीर की कार कुछ देर में बड़े से कपूर मैंशन की मेन एंट्रेंस के दरवाजे के सामने आकर रुकता है, जिसे देख गार्ड तुरंत दरवाज़ा खोलता है। कुछ ही देर में कारों का काफिला उसे बड़े दरवाजे से होते हुए मेंशन के अंदर एंटर करती है। वही आयशा घबराते हुए बोली, आशु हम यहाँ क्या कर रहे हैं? मुझे मेरे घर जाना है, मम्मा देदा परेशान हो रहे होंगे। तभी कबीर की कार कपूर मेंशन की पार्किंग लोट पर जा रुकती है। कुछ ही देर में रोहन आगे की सीट से उतर कबीर की ओर जा कार का दरवाज़ा खोलता है। कबीर अपनी आंखों में ब्लैक शेड लगा अपने एरोजेंट लुक के साथ कार से बाहर निकलता है। वही आयशा कार के अंदर घबरा रही थी। प्रिंसेस कम आउट फास्ट, पिछली बार की तरह भागने की कोशिश मत करना वरना तुम्हें मेरी पनिशमेंट याद होगी। जिसे सुन आयशा कार के अंदर सीट पर बैठी जो यही सोच रही थी यहाँ से कैसे भागने। कबीर की बातें सुन कबीर की पनिशमेंट याद कर अंदर तक सिहर जाती है। Princess I said that, car से बाहर निकालो। कबीर की सख्त आवाज़ सुन आयशा डरते हुए सीट पे अपनी जगह से खिसक करके दरवाजे के पास आती है।
जिसे देख कबीर अपने ब्लैक शेड के अंदर से ही उसे अपनी नीली आंखों से घूर रहा था। कबीर आयशा के हाथ को पकड़ कपूर मेंशन और बढ़ चलता है। इस वक्त कबीर कपूर मेंशन के बड़े से पार्किंग लोट में था। वही आयशा डर से घबराते हुए कबीर से बोली, आशु, तुमने कहा हम हमारे घर जा रहे हैं, लेकिन ये तो तुम्हारा घर है। जिसे सुन कबीर की पढ़कर आयशा के छोटे हाथों पर टाइट हो जाती वो अपने दांत पिसते हुए बोला, प्रिंसेस तुम भूल रही हो, अब ये हमारा घर है, तुम मेरी वाइफ हो, वी आर मैरिड नाउ. जिसे सुन आयशा की आंखें बड़ी हो गई। वो घबराते हुए बोली, आशु, I know that, पर अभी मम्मा, डेडा, बड़ी माँ, बड़े डैड किसी को भी नहीं पता है और मैं अभी कंफर्टेबल नहीं हूँ। उन्हें ये सब बताने के लिए सब कैसे रिएक्ट करेंगे। I am only eighteen तीन, प्लीज़ मेरा हाथ छोड़ो। इतना कह वो कबीर के हाथ से अपनी पकड़ छुड़वाया वहां से भागने की कोशिश करती है। वही आयशा की बातें सुनो कबीर को गुस्सा आने लगा था। वो अपनी जगह रुक पीछे खड़े रोहन और गार्डों को घूर के देखता है, जिसे समझ रोहन और गार्ड कबीर से कुछ दूर जा अपना सर दूसरी तरफ कर खड़े हो जाते हैं। कबीर आंखों से ब्लैक शेड हटा आयशा चेहरे की बिल्कुल करीब हो उसके जबड़े को पकड़ अपने एक एक शब्द को दांत पे सर्द आवाज बोला, प्रिंसेस तुम मुझे अपनी हरकतों से गुस्सा दिला रही हो। कबीर कपूर को किसी की परमिशन की जरूरत नहीं अपने वाइफ के साथ रहने के लिए। आ आशु दर्द हो, इसे सहो प्रिंसेस, एक बात कान खोल के सुन लो, तुम मेरा पागलपन हो। मैंने अपनी जिद को पूरा करने में अठारह साल का वेट किया है। Now you my wife and you are my addiction now. तुम मेरी लत बन चुकी, तुम मुझे मेरे बेड पर अब हर रात मेरे नीचे मोन करती हुए चाहिए। That's it's. इतना कह कबीर आयशा को एक झटके में अपनी गोद में उठाकर कपूर मेंशन की इंटरेस्ट की ओर बढ़ जाता है। वही आयशा कबीर की बातें सुन उसका फेस रेड हो गया था। वो खुद से बोली, ठरकी आशु। वही कपूर मेंशन के बड़े से हाल में इस वक्त पायल सोफे पर बैठी हुई थी। वही दूसरे साइड एक सीटर सोफे पर एक लड़की बैठी हुई थी, जिसने इस वक्त वाइट कलर का वन पीस पहना हुआ था, जिसकी लेंथ उसके नी तक आ रही थी। उसे लड़की के गोरे चेहरे पर मेकअप था जो उसे और भी खूबसूरत बना रही थी। तभी पायल बोली, अच्छा बेटा, घेर में सब कैसे है? सब अच्छे हैं आंटी। तो बेटा आपका काम कैसा चल रहा है? हमने सुना है आप इस साल एक बड़ी सी मूवी में काम करने वाली हो, आपकी मम्मा बता रही थी। जी इससे सुन वो लड़की रिस्पेक्ट के साथ पायल से बोली, जी आंटी, लेकिन वो इतनी भी बड़ी मूवी नहीं है, मम्मा की तो आदत है। इतना कह वो लड़की अपनी नज़रें पूरे हॉल में घुमा किसी को ढूंढ रही थी। वही उस लड़की की नज़रें पायल की बातें करने से ज़्यादा उसे बड़े से कपूर मेंशन को इधर उधर किसी को ढूंढ रही थी, जिसे पायल भी अच्छे तरीके से समझ पा रही थी। तभी कबीर आयशा को अपनी गोद में लिए हुए हाल में इंटर करता है। वही आयशा उसकी गोद में छटपटा रही थी। आशु छोड़ो, बड़ी माँ देखेगी तो क्या सोचेगी। प्रिंसेस बड़ी माँ नहीं, वो अब से तुम्हारी मॉम है। यही कि मैं उनकी बहू को उसन घर ला रहा हूँ। जिसे सुन आयशा घूर के कबीर को देखने लगती है। छोड़ो ना आशु, किसी ने देख लिया तो। वही जो पायल के साथ वह लड़की बैठी थी, वह और कोई नहीं प्रिया खुराना थी। किसी की आवाज़ सुन प्रिया की नज़रें जब सामने एंट्रेंस में कबीर को आयशा को अपनी गोद में लिया देख उसकी आंखें जल उठती है। वही वो गुस्से से अपने हाथों की मुट्ठी कसके बंद कर लेती। वही पायल हैरत से आयशा कबीर को देख रही थी। च सेवेंटी थ्री वंश का आयशा को कबीर से दूर करना। प्रिंसेस बड़ी माँ नहीं, वो अब से तुम्हारी मॉम है। यही कि मैं उनकी बहू को उसके घर ला रहा हूँ। जिसे सुन आयशा घूर के कबीर को देखने लगती है। छोड़ो ना आशु, किसी ने देख लिया तो गड़बड़ हो जाएगी। वही जो पायल के साथ वह लड़की बैठी थी, वह और कोई नहीं प्रिया खुराना थी। किसी की आवाज़ सुन प्रिया की नज़रें जब सामने एंट्रेंस में कबीर को आता देख उसकी आंखों में चमक आ जाती है, लेकिन कबीर की गोद में आयशा देख उसकी आंखें जल उठती है। वही वो गुस्से से अपने हाथों की मुट्ठी कस अपने पस पर अपनी पकड़ टाइट कर देती है। वही पायल हैरत से आयशा कबीर को देख रही थी। कबीर आयशा को एक साथ देख पायल जैसे ही कुछ बोलने को होती है तभी किसी की शर्द आवाज आती है, बच्चा तुम यहाँ। जिसे सुन पायल के साथ कबीर और आयशा के भी ध्यान हॉल के मेन एंट्रेंस डोर पर जाता है, जहां सुहाना और वंश खड़े थे। वही आयशा अपनी मॉम डैड को यहाँ देख उसकी आंखें बड़ी हो जाती है। अब तो उसे रोना आ रहा था। आयशा अपनी गीली आंखों से कबीर को देख छोड़ने के लिए मेहनत करती है। वही कबीर को ऐसे उन सब का उन्हें देखने से उसे कोई फर्क नहीं पड़ा रहा था। आयशा अपने भरे गले से बोली, आशु प्लीज छोड़ो ना, तुम जो कहोगे मैं करूँगी, अब से तुम्हारी सारी बात मानूंगी, प्लीज। तभी वंश अचानक से उन दोनों के पास आ कबीर से आयशा को जबरदस्ती चुराता है।
जिसे देख कबीर की आंखें सर्द हो जाती है। लीव माय डॉटर, तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा, उसने कहा उसे छोड़ो। इतना कह वंश कबीर से आयशा को छुड़वाता है। वही पायल और सुहाना भी उनके करीब आती हैं। सुहाना आयशा के पास आ उसे डांट लगाते हुए बोली, बदमाश लड़की, तुम दो दिन के लिए कहाँ गायब थी? उस छवि के साथ फिर से घर से भागा तुमने। नो कॉल्स, नहीं तुम्हारा कुछ पता, कुछ बोलोगी भी। इतना कह सुहाना आयशा के कान पकड़ती है। वही वंश की नजरें तो इस वक्त कबीर को घूरे जा रही थी, जिससे कबीर को कोई फर्क नहीं पड़ता। वो अपने पॉकेट में हाथ डाल अपनी एक्सप्रेशन लेस चेहरे के साथ अपनी ठंडी नजरों से आयशा को घूर रहा था। तुम इस वक्त कबीर के साथ क्या कर रही हो? तुम्हें सीधे घर आना था, तब मैं तुम्हें बताती घर से गायब होने की नतीजा, और तुम यहाँ कपूर मेंशन में क्या कर रही हो? सुहाना को इतना भड़कता देख आयशा वंश के पीछे छुप बोली, मैं मैं किसी के साथ घूमने नहीं गई और और आशु मुझे जबरदस्ती यहाँ लाया, मैं तो घर जाने के लिए बोल रही थी। सब गलती आशु की है। जिसे सुन सुहाना गुस्से से आयशा को घूर बोली, कबीर का नाम लेना बंद करो, उसे अमेरिका से आए हुए अच्छे से दो दिन नहीं हुए और तुम फिर से अपनी हर गलती पर उसका नाम ले रही हो। अब तुम छोटी बच्ची नहीं रही कि कबीर का नाम अपनी हर गलती पर लोगी। आयशा अपना बचाव कर बोली, मम्मा मैं सच बोल रही हूँ। इतना कह वो कबीर को घूरने लगती है, जो उसे ही अपनी पैंट की जेब में हाथ डाले अपने चेहरे पर टेढ़ी मुस्कान के साथ देख रहा था, जिसे देख आयशा का बुरा सा मुंह बन जाता है। जिसे देख सुहाना बोली, तुम्हारी बदमाशियाँ बहुत बढ़ चुकी है, तुम्हें एक थप्पड़ पड़ेगा ना। जिससे सुन आयशा की आंखें बड़ी हो जाती है। वो कबीर के सामने अपनी मम्मा से थप्पड़ नो, और वह अपनी मम्मा को अच्छे से जानती थी, वो उसे कहीं पर भी चपेट लगा सकती थी, इसलिए वह तुरंत वहां से भाग नहीं सही समझती है। वही कबीर आयशा को कपूर मेंशन से भागते हुए घूर रहा था। तभी कबीर के पास वंशा अपनी कड़क आवाज धीरे से बोला, stay away from my daughter. जिससे सुन कबीर बिना वंश की ओर देख अपने एरोगेंट वॉइस में बोला, she is mine now. इतना कह कबीर कंपनी के लिए निकल जाता है। वही वंश कबीर को जाता हुआ घूर अपने दांत पीस लेता है। वंश भी गुस्से से सिंघानिया विला चला जाता है। वहीं उन सबको जाता हुआ देख पायल और सुहाना एक दूसरे को देख बोली, क्या दोनों के बीच में सुलह हो गई? जिसे सुन पायल बोली, मुझे लगता है चीकू कबीर ने उसे मनाने की कोशिश कर रहा है। तुमने देखा नहीं कैसे चीकू आयशा को अपनी गोद में जबरदस्ती कपूर मेंशन ला रहा था।
वैसे भी तुम अच्छे से जानती हो कबीर अपनी प्रिंसेस को मनाना अच्छे से जानता है। वैसे भी उसकी प्रिंसेस अपने आशु के बिना ज़्यादा दिन दूर या नाराज नहीं रह सकती। भले वो हमें कितना भी दिखाती हो कि आँसू से कितना नफरत करती है। वही उनके पीछे सोफे के पास खड़ी प्रिया उनकी बातें सुन हाथों की मुट्ठी बन जाती है। पायल सुहाना की बातें सुन प्रिया अपने चेहरे पर फेक मुस्कान ला अपना गला साफ कर बोली, आंटी मुझे अब चलना चाहिए। जिसे सुन पायल बोली, सॉरी बेटा, हमने तुम पर ध्यान नहीं दिया, तुम दोपहर का लंच हमारे साथ करते हुए जाना। जिसे सुन प्रिया अपनी मीठी आवाज़ बोली, नहीं आंटी, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, मैं अगली बार कर लूँगी, अभी मुझे निकलना होगा, आज मेरी फिल्म के डायरेक्टर के साथ मीटिंग है। इतना कह प्रिया पायल के हाथ में अपना लाया हुआ गिफ्ट दे बोली, आंटी इसे मम्मा ने आपके लिए स्पेशल पेरिस के ऑक्शन से लाया था, I hope you will be like it. इतना कह प्रिया कपूर मेंशन से बाहर निकल जाती है। वो अपने कार के पास आ कार के अंदर बैठ जोर से दरवाज़ा बंद करती है, जिसकी आवाज़ से ड्राइवर तक डर जाता है। प्रिया जो कब से अपना गुस्सा कंट्रोल किए हुए बैठी थी, वह कार में जोर से चीखी, आयशा सिंघानिया, कबीर सिर्फ और सिर्फ मेरा है। इस वक्त प्रिया के चेहरे के एक्सप्रेशन काफ़ी ज़्यादा डरावने थे। प्रिया खुद में पागलों की तरह बुदबुदाते हुए बोली, नहीं नहीं, कबीर सिर्फ मेरा है। बचपन से ही तुम मेरे और कबीर के बीच आने की कोशिश की है, लेकिन इस बार नहीं। मैंने उसे बचपन से पाने का सपना देखा है। दस साल तुम्हारी वजह से मेरा कबीर मुझसे दूर रहा है, लेकिन इस बार नहीं, मैं उसे तुम्हें ले जाने नहीं दूंगी। और प्रिया खुराना को जो चीज़ पसंद आ जाती है वह कैसे भी हासिल कर लेती, चाहे मुझे इसके लिए इस बिच आयशा को अपनी जगह से हटाना ही क्यों ना पड़े। इस वक्त प्रिया के चेहरे के एक्सप्रेशन काफ़ी ज़्यादा डरावने थी। रात का वक्त, सिंघानिया विला। आयशा इस वक्त अपने नाइट सूट में रूम में परेशानी से टहल रही थी। वह खुद से ही बड़बड़ाते हुए बोली, प्रिया खुराना चुड़ैल जब देखो तब मेरे आंसू के घर उठाया जाती है और बड़ी मम्मा ऐसी बात करेगी जिसे उसकी मुझे अभी शहद टपक की गिर जाएगा, सब समझती हूँ। कहीं मेरे आशु का ध्यान मुझसे ज़्यादा उस चुनरिया चुड़ैल पर चला गया तो एक तो आशु मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा है, इतना क्या हुआ, अपने फ़ोन को देखे फिर से कबीर को फ़ोन लगाने लगती है। वही डाक का के के च सेवेंटी फोर बेरहम कबीर। रात का वक्त, सिंघानिया विला। आयशा इस वक्त अपने नाइट सूट में रूम में परेशानी से टहल रही थी। वह खुद से ही बड़बड़ाते हुए बोली, प्रिया खुराना चुड़ैल जब देखो तब मेरे आशु के घर मुंह उठाया आ जाती है और बड़ी मम्मा ऐसी चिकनी चुपा बात करेगी डे से उसकी मुंह से अभी शहद टपक के गिर जाएगा। सब समझती हूँ, कहीं मेरे आशु का ध्यान मुझसे ज़्यादा उस चुनरिया चुड़ैल पर चला गया तो। एक तो आशु मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा है, कहीं वह मुझसे नाराज तो नहीं। इतना कह इरिटेड हो अपने फ़ोन को देखे फिर से कबीर को फ़ोन लगाने लगती है। वही के के विला के अंडरग्राउंड डार्क एरिया में इस वक्त डार्क रूम बाहर सिर्फ किसी की दर्द भरी चीखने की आवाज़ आ रही थी। वही इस वक्त अंदर रूम का एटमॉस्फेयर काफ़ी ज़्यादा स्कैरी था। उस रूम में सिर्फ लाल बत्ती जल रही थी। कबीर किंग साइज लेदर के सोफे पर अपने एक पैर पर दूसरा क्रॉस कर राजा की तरह बैठा हुआ था। उसकी नीली आंखों में इस वक्त कोई भी इमोशन नहीं था। फ्लोर पर तीन इंसान जख्मी हाल में किसी लाश की तरह पड़े थे, जिन्हें देख साफ पता चल रहा था उन्हें बहुत टॉर्चर किया गया है। दो इंसानों की आंखों से और मुंह से खून बहता देखने से साफ पता चल रहा था कि उन दो इंसानों के आंखों को निकाल जीभ को काटा गया है। तभी फ्लोर पर अधमरी हालत में पड़े उस तीसरे इंसान ने हिम्मत कर अपना चेहरा ऊपर उठा अपनी दर्द भरी आवाज में कबीर को देख बोला, कबीर कपूर, तुमने बहुत बड़ी गलती की है। हमें बिना बताए हमें किस गलती की सजा दी है? तुम जानते नहीं आशीष भाटिया क्या चीज़ है। जिसे सुन कबीर के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कान आ जाती है। वो अपने खून से सने हाथों में वह खंजर घुमाते हुए अपना सर टेढ़ा कर किसी सनकी की तरह बोला, अम्मा, गलती गलती ही की है तू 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 अपनी नजरें उठा इन घटिया गंदी नजरों से मेरी प्रिंसेस देख, अपने इन बुलशिट माउथ से मेरी प्रिंसेस के बारे में बोलने की गलती। जिसे सुन वह इंसान अपनी आंखें बड़ी कर नासमझी में बोला, प्रिंसेस कौन? इतना ही बोल पाया था। तभी शख्स की दर्द भरी चीख उस डार्क रूम में गूंज उठती है। कबीर अपने हाथ में पकड़ा खंजर सीधे उस इंसान की आंखों में चुभा देता है। शुश डॉट एच एच एच। फिर से मेरी प्रिंसेस का नाम अपनी डर्टी जुबान पर लाने की कोशिश की। उसे प्रिंसेस सिर्फ मैं बोल सकता हूँ, सिर्फ उसका आशु अपनी प्रिंसेस को प्रिंसेस बोल सकता है, ये हक किसी को भी नहीं। इतना कह वो फिर से उसके आंखों से खंजर निकाल दूसरे आंखों में चुभा देता है। वही वह इंसान दर्द से तड़पते हुए बेहाल हो चीख के साथ फ्लोर पर गिर पड़ता है। कुछ ही पल में उस इंसान की दोनों आंखें उसकी अंग से अलग कर उसके जीभ भी कट चुकी थी।
कबीर अपनी सन की आवाज़ में बोला, जो भी मेरी प्रिंसेस अपनी नज़रें उठा देख अपना बनाने का सपना बना सोचने भर की गलती करेगा, उन सब की सजा कबीर कपूर रूप होगा। इतना कह वो आशीष भाटिया की बॉडी को लात मारता है। ये तीनों इंसान दिल्ली के फेमस बिजनेस टाइकून में से एक थे। ये वही तीन इंसान थे जिसने आयशा पे पार्टी वाले दिन अपनी लस्ट भरी नज़र डाल आयशा के बारे में पार्टी में कमेंट किए थे, जिसे कबीर पार्टी वाले रात को उठा कैद करके रखा था। उन्हें बहुत बुरी तरीके से रोज टॉर्चर किया गया था। तभी उस रूम का दरवाज़ा खुलता है। देव रूम में कूल एक्सप्रेशन के साथ अपने हाथों में अपने स्पोर्ट कार की चाबी घुमाते हुए एंटर करता है। वो एक नज़र उन फ्लो पे पड़े लाशों को देख उन्हें लान कबीर के पास जाता है। वही देव को देख कबीर के चेहरे पर कोई भाव नहीं आते, लेकिन रोहन जो कबीर के पीछे कब से खड़ा था, वो अपने भाई को घूर के देख बोला, मैंने जो तुम्हें इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए बोला था वह काम हुआ कि नहीं, या तुम्हें किसी को सरप्राइज देने से फुर्सत ही नहीं मिली? जिससे सुन देव का मुंह बन जाता है। वो जानता था उसका बड़ा भाई उसे ताना मार रहा है। वह अपनी नज़रें अपने बड़े भाई से हटा कबीर की तरफ करता है। इस वक्त देव के एक्सप्रेशन बदल सर्द हो चुके थे। वो अपने सर्द आवाज में बोला, बिग ब्रदर कबीर, मुझे पता चला है कोई हमारी ही कंपनी का गदार हमारी न्यू लॉन्च होने से पहले डेंजरस वेपन को चुरा इंडिया से बाहर रशिया के माफिया डीमो को कल शिप से इलीगली भेजने वाला है। जिसे सुन कबीर के चेहरे पर कोई एक्सप्रेस नहीं आते। वो मिस्ट्रली वे स्माइल कर अपने हाथों के खून को टिश्यू पेपर से पोंछ खड़ा होता है। वो बिना रोहन की तरफ देख वो अपने सर्द आवाज में बोला, पता करो किसके में इतनी हिम्मत आ गई जो ब्लैक ईगल किंग का खौफ अपने अंदर खत्म कर उसे धोखा देने की हिम्मत की। ये बोलते वक्त कबीर की नीली आंखें गहरी हो चुकी थी। वो एक नज़र फर्श पर पड़े लाशों को देख बोला, एंड क्लीन this mess. इतना बोल कबीर रूम से चल जाता है। वही रोहन कबीर के पीछे जाने से पहले देव को घूर के देख बोला, तुम आजकल क्या कर रहे हो सब खबर है मुझे। रात को घर ना कहाँ रहते सब खबर है मुझे। आज घर में नजर आ जाना वरना मेरी पनिशमेंट तो अच्छे से जानते हो। जिसे सुन देव अपनी आंखें बड़ी कर मुंह खोले रोहन को देख रहा था। रोहन अपनी सर्द आवाज में बोला, मुंह बंद करो अपना और जब तक कोई रिश्ता ना हो ये सब बदमाशी करना बंद करो, उससे उस मासूम की जिंदगी बर्बाद होगी। जिसे सुन देव का मुंह बन जाता है। वो अपना छोटा सा मुंह बना का पाउट कर बोला, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, आप हर बार ऐसा करते हैं।
जिसे सुन रोहन देव को घूर के बोला, नो मीन्स नो, और हाँ रहा इस वेपन से रिलेटेड मामले को मैं हैंडल कर लूँगा, तुम अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। इतना कह रोहन कबीर के पीछे चल जाता है। भाई देव अपना मुंह बनाए रोहन को घूरे जा रहा था। गुस्से से खुद में बुदबुदाते हुए बोला, मेरा ये खड़स भाई खुद भी सिंगल रहेगा और मुझे भी सिंगल मारना चाहता है। जल्द से जल्द मुझे भी इनका कोई जुगाड़ लगाना पड़ेगा, वरना यह मेरी शादी क्यूटी पाई के साथ नहीं होने देंगे और न ही मेरी बच्चों की क्रिकेट टीम भी नहीं बनने देंगे। इतना कह मुंह बना रूम में एक नज़र घुमा कर देखता है, जहां फ्लोर पर पड़े लाशों को गार्ड बाहर ले जा रहे थे, जिसे देख उसके चेहरे पर एक शैतानी स्माइल आ जाती है। वो खुद से ही बोला, अगर बिग ब्रदर की प्रिंसेस को नज़र उठा देखने की हिम्मत करोगे तो मौत ही मिलेगी, because he mental for her princess. बेचारी आयशा भाभी को पता भी नहीं उनकी वजह से उनके खतरनाक आशु ने कितने लड़कों को नर्क जैसा टॉर्चर दे बिना टिकट के स्वर्ग पहुंचा दिया है। तू तू इतना कह देव डाक विलास बाहर आ जाता है। इस वक्त वो अपने स्पोर्ट कार से टीका फोन के वॉलपेपर घूर रहा था, जिसमें देव ने वही वॉलपेपर लगाया था जब वह पहली बार सोना के रूम में बालकनी से चुपके घुस। खुद देव शर्टलेस सोना को उस ब्लैक गाउन में पीछे से हक कर मिरर में देख पिक ली हुई थी। देव फोन में सोना की झुकी पलकों को देख बोला, क्यूटी पाई तुम रोज मुझे अपने लिए और भी ज्यादा पागल बनाती जा रही हो। इतना कह वो कार में बैठे तेजी से ड्राइव कर निकल जाता है। इस वक्त उसकी कार सिंघानिया विला के बाहर खड़ी थी। देव कार के अंदर बैठे हुए सिंघानिया विला को कार की विंडो से घूर मोबाइल में कुछ टाइप करता है। वही सिंघानिया विला के सर्वेट क्वार्टर के अंदर सोना घबराते हुए यहाँ से वहाँ चल रही थी। उसकी नज़रें अपने फ़ोन स्क्रीन में मैसेज को डर से घूर रही थी। क्यूटी पाई, मैं सिंघानिया विला के बाहर तुम्हारा कार में वेट कर रहा हूँ, and I want to see you right now, means right now. उसे ये देव का मैसेज कम धमकी ज़्यादा लग रहा था। वो सोच रही थी रात के ग्यारह बजे बजे वो कैसे इस सिंघानिया विला से बाहर जाएगी, क्योंकि उसे पता था अगर वो बाहर नहीं गई तो देव अंदर आ जाएगा और फिर वो अंदर आएगा तो उसके साथ क्या करेगा, वो सोचने भर से डर लग रहा था। तभी फिर से मोबाइल वाइब्रेट करता है। Cutie pie, I am waiting for you, come fast या नो ना, मैं ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकता वरना मुझे ही अंदर आना पड़ेगा। फिर उसके आगे तुम्हारे साथ क्या होगा तुम सोच लेना। ये मैसेज देख सोना की हालत और भी ज़्यादा खराब हो गई।
उसे अब कैसे भी करके सिंघानिया विला से बाहर निकलना होगा, वरना यह पागल शर्फिरा इंसान उसके साथ कुछ भी कर सकता है। वही कबीर की कार कपूर मेंशन में आ पार्किंग लोट में पार्क होती है। वही कबीर अपने भावहीन एक्सप्रेशन के साथ कार से निकल अपने लंबे कदम ले मेंशन के अंदर बढ़ा देता है। वो जब हॉल से हो अपने रूम की ओर जाने के लिए लिफ्ट की ओर बढ़ता है, तभी उसे पायल की आवाज़ आती है, चीकू इतना लेट बच्चा, मैं तुम्हारा कब से वेट कर रही थी खाने के लिए। जिसे सुन कबीर के कदम वहीं रुक जाते हैं। कबीर पायल की ओर अपने कदम बढ़ा अपनी ठंडी आवाज में बोला, मॉम आपको इतनी रात को जगने की क्या ज़रूरत थी? जिससे पायल का मुंह बन जाता है, जिसे देख कबीर मुस्कुरा अपनी मॉम का माथा चूम लेता है। मॉम मैं बाहर से खा कर आया हूँ, प्लीज़ आप इतनी देर रात तक मेरा वेट मत किया करिए। तभी कबीर को अपने ऊपर किसी की जलती हुई नज़रें महसूस होती है, जिसे महसूस कर उसके चेहरे पर टेढ़ी मुस्कान आ जाती है। जानबूझकर अपनी मॉम को हक कर लेता है। तभी पायल परेशान हो बोली, लेकिन बेटा यूं इतना देर रात को आना, उसे अच्छा तुम शादी कर लो। जिसे सुन कबीर के हाथ पायल के बाल से हिलाते हुए रुक जाते हैं। तभी कबीर पायल से पूछा, मॉम डैड कहाँ है, आप क्या उनसे लड़ के मेरा वेट कर रही हूँ? क्योंकि मुझे अच्छे से पता है वह आपको इतनी रात तक जगने नहीं दे सकते। तुम अपने डैड की बात मत करो, उनका ये हमेशा का है, उनकी दूसरों से जलने की आदत कभी नहीं जा सकती। और तुम मेरी बात बदलने की कोशिश मत करो। मैं क्या बोल रही हूँ, मैं शादी दी। वह इतना ही बोल पाई थी कि कोई आता है एक झटके से कबीर और पायल को अलग करता है और अपनी जलती हुई नज़रों से कबीर को घूर कर देख अपनी सर्द आवाज में बोला, मेरी बीवी से दूर रहा करो। इतना कह राजवीर पायल को अपने सीने से चिपका लेता है। वही पायल का गुस्से से मुंह बन जाता है। फिर से आ गया जलन कुकड़ा सन की बुड्ढा च सेवेंटी फाइव बेबी किस मी। और तुम मेरी बात बदलने की कोशिश मत करो। मैं क्या बोल रही हूँ, मैं शादी दी। वह इतना ही बोल पाई थी कि कोई उनके करीब आ एक झटके से कबीर और पायल को अलग करता है और अपनी जलती हुई नज़रों से कबीर को घूर कर देख अपनी सर्द आवाज में बोला, मेरी बीवी से दूर रहा करो। इतना कह राजवीर पायल को अपने सीने से चिपका लेता है। वही पायल का गुस्से से मुंह बन जाता है। फिर से आ गया जलन कुकड़ा सन की बुढ़ा, जिसे सुन राजवीर घूर के पायल को देखने लगता है। वही पायल उसकी बाहों में छटपटा रही थी। छोड़ो मुझे वीर। जिसे देखा राजवीर अपनी पकड़ पायल पर टाइट कर अपनी सर्द आवाज में बोला, डॉल।
तुम अच्छे से जानती हो तुम्हारी यह सब हरकतें बेकार है। I never let you go. तो फिर तुम फालतू अपनी एनर्जी इसमें वेस्ट क्यों कर रही हो? इस एनर्जी को सेव करके रखो क्योंकि इस एनर्जी का यूजफुल नाइट। इतना कह अपनी आधी बात छोड़ राजवीर टेढ़ा मुस्कुरा देता है, जिससे सुन पायल के साथ कबीर भी अपने बेशर्म डैड को घूरने लगता है, जो इस उम्र में भी अपनी बेशर्मी से बाज नहीं आए। वही पायल का चेहरा शर्म से लाल हो गया था। बेशर्म बूढ़े, छोड़ो, शर्म जैसी चीज तो तुम्हारे अंदर कभी थी ही नहीं, छोड़ो मुझे, चीकू से जरूरी बात करनी है। तुम्हें तो अपने बेटे की बढ़ती उम्र से अपनी फिक्र ही नहीं है। इतना कह वो राजवीर के सीने पर अपने नाजुक हाथों से मुंह के बरसाए जा रही थी। वही राजवीर को पायल के नाजुक मुकों से अपने सख्त सीने पर ज़्यादा फर्क भी नहीं पड़ा था। भले ही वो उनचास साल का था, लेकिन अभी भी उसके अंदर ताकत तीस जैसी थी। वही पायल राजवीर की बाहों में कैद ही कबीर की ओर देख बोली, और तुम चीकू, अब तुम अट्ठाईस साल के हो चुके हो, अब तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए, जो तुम्हारा रात को इंतजार करे और जिसके लिए तुम रात को जल्दी आओ, मुझे मेरा पोता दे सके। जिसे सुन कबीर अपनी प्रिंसेस के बारे में सोचता है, जिसे अपनी सोने और अपने खाने से मतलब है। उल्टा कबीर को उसकी केयर करनी पड़ती है। तुमने सुना चीकू? जिसे सुन कबीर पायल की ओर देख नॉर्मल फेस एक्सप्रेशन बोला, ओके मॉम। वही पायल की बात सुन राजवीर के चेहरे पर एक सार्कास्टिकली स्माइल आ जाती है। ओ रियली शादी? कबीर अपने डैड की टोन सुन घूर के अपने डैड को देखता है, जो उसे ही किसी शैतानी मुस्कान लिए देख रहे थे, जैसे उन्हें सब पता हो। और पता भी कैसे ना होता, वह Rajveer Kapoor king of mafia थे। हाँ, तुम्हारा बेटा तो तुम्हारी सारी बात मान तुमसे कुछ भी नहीं छुपाता। तभी पायल की घबराहट से भरी आवाज आई, तुम्हारी शर्ट और कोट में क्या लगा है? ये ब्लड है क्या चीकू? जिसे सुन कबीर और राजवीर के चेहरे के भाव सख्त हो जाते हैं। भले ही कबीर ने श्री पिक सूट पहनता ही black shirt and black coat black pant पहना हुआ था, लेकिन उस पर हल्की खून की नजर आ रहे थे। उन तीन इंसानों को टॉर्चर करते हुए ब्लड के छींटे कबीर के सूट पर आ चुके थे। पायल घबराते हुए अपने कदम कबीर की ओर बढ़ा बोली, चीकू तुम्हें कहीं चोट आई है? तभी राजवीर उस पर अपनी पकड़ टाइट कर बोला, चलो सोने का टाइम हो गया है और तुम्हारे चीकू को कुछ नहीं हो सकता क्योंकि वह मेरा सोन है। वही कबीर दूसरी ओर पलट कोल्ड वॉइस में बोला, मॉम ये रेड वाइन मेरे कोट पर गिरी है।
ना कि यह ब्लड है। इतना कह वो लिफ्ट की ओर बढ़ जाता है। इस वक्त कबीर के हाथ की मुट्ठी बनी हुई थी, क्योंकि उसे अपनी मॉम से झूठ बोलना बिल्कुल पसंद नहीं था। कबीर अपने मास्टर बेडरूम में एंटर करता है। इस वक्त कबीर के रूम में अंधेरा था। कबीर सीधे अपने वॉशरूम में जा सीधे शावर ठंडे पानी के नीचे जा खड़ा हो अपने दोनों हाथ वॉल से लगा देता है। सागर का ठंडा पानी उसके शरीर के ऊपर से बहते हुए लाल पानी में तब्दील हो बह रहा था, जिसे कबीर अपनी इमोशन लेस नजरों से घूर रहा था। आधे घंटे बाद वॉशरूम का गेट खुलता है। इस वक्त कबीर अपने वी शेप कमर में सिर्फ ब्लैक लूज टॉवल लपेटे हुए था। कुछ ही देर में कबीर क्लोजेट रूम में जा ब्लैक ट्राउजर के साथ ट्रांसपेरेंट ग्रे कलर के कॉटन शर्ट में बाहर आता है। उस ग्रे ट्रांसपेरेंट कॉटन के शर्ट में कबीर का कसा हुआ बदन और आठ एब्स झलक रहे थे। वह अपने मिनी ब्लैक टेबल से अपने सर के बालों को पोंछते हुए बैग की तरफ आता है। इस वक्त कबीर काफ़ी ज़्यादा हॉट और अट्रैक्टिव नजर आ रहा था। वही कबीर के फेस एक्सप्रेशन शून्य थे। वह अपने सर के बालों को ब्लैक मिनी टावल से पूछते हुए अपने बैग के पास आता है। तभी उसकी नज़रें अपनी खाली neat and clean master bed पर जाती है। वह कुछ पल अपने मास्टर बैग को घूरते हुए देख बोला, शादी। इतना कह वो अपने कदम बैग के पास नाइट स्टैंड की ओर बढ़ा देता है। वहां से अपना फोन उठाओ आयशा को कॉल करता है, लेकिन आयशा का फोन कुछ रिंग के बाद स्विच ऑफ बता रहा था, जिसे सुन कबीर की पकड़ अपने फोन पर टाइट हो जाती है। वह अपने खोलती हुए नजरों बैग को घूर कर देखते हुए सर्द आवाज में बोला, प्रिंसेस, मैंने कहा था मुझे तुम अब हर रात मेरे नीचे बेड पर चाहिए। You become to my addiction now. इतना कह अपना फोन बेड पर फेंक अपने कदम अपने रूम से बाहर की ओर बढ़ा देता है। वही सोना छुपते छुपाते कैसे भी कर सिंघानिया विला से बाहर आ गई थी। वही देव सोना का कार में वेट करते करते पागल सा हो गया था। उसे सोना की तलब सी हो रही थी। वो उसकी जूसी पिंक लिप्स को चखना चाहता है। वो अपने हाथ की पकड़ स्टीयरिंग व्हील पे पकड़ टाइट कर बोला, क्यूटी पाई, तुम गुस्सा क्यों दिलाती हो? मुझे इग्नोर करने की गलती की सजा तो तुम्हें मिलेगी। इतना कह गुस्से से कार का डोर खोल सिंघानिया विला की ओर बढ़ा देता है। लेकिन तभी देव की नजरें छुपते छुपाते सामने से आ रही सोना से जा मिलती है, जो पिंक कुर्ती के साथ वाइट प्लाजो में घबराते हुए अपने चेहरे को वाइट दुपट्टा से छुपा उसी की तरफ आ रही थी, जिसे देख देव को अपने अंदर एक अजीब सा सुकून मिलता है। देव से रहा नहीं जाता, वो अपने लंबे कदम ले सोना की ओर बढ़ा देता है।
सोना देव को देख जल्दी उसके पास आ जाती है। उसके हाथ को पकड़ घबराते हुए वहां से दूर ले जाने के लिए होती है। वही देव सोना के गर्म नाजुक मुलायम हाथों को अपने सख्त ठंडे हाथों में महसूस कर सोना देखता है। सोना के मासूम घबराए हुए चेहरे को देख देव में रहा सहा सब्र खत्म हो वहीं पे सोना से लिपट जाता है, जिसे महसूस कर सोना की आंखें डर से बड़ी हो जाती है। देव सोना से लिपट अपना चेहरा नीचे झुका उसके बालों को स्निफ कर सोना की जास्मीन खुशबू को अपने अंदर भर बसा रहा था। सोना उसकी बाहों में छटपटाते हुए अपने नाजुक हाथ उसके सख्त सीने पर रख पुश करते हुए बोली, आप क्या कर रहे हैं, कोई हमें देख लेगा। वही देव अपने सख्त होठ सोना के पूरे चेहरे से ले नेक और ईयरलोब पर रख यहाँ वहाँ किसी प्यासे की तरह बेताब हो चूमे जा रहा था, जिसे महसूस कर सोना देव को दूर करते हुए बोली, आप प क्या कर रहे हैं, कोई हमें ऐसे देख लेगा, हमें डर लगता है, ये से थोड़ा दूर चलिए प्लीज। जिससे सुन देव ना खुश हो जाता है। देव उसे दूर हो सोना के छोटे चेहरे को अपने दोनों हाथों में भर उसके चेहरे के बिल्कुल अपना चेहरा करीब कर, जिसे सोना देव की गर्म सांसें अपने चेहरे पर महसूस कर पा रही थी। देव अपने अंगूठे से उसके मुलायम गालों को रब कर डीप वॉइस में, क्यों हर पल तुम मुझसे दूर होने का बोलती हो, मैं तड़प रहा हूँ तुम्हारे बगैर, आज तुम्हारे बाहों की गर्मी में मैं सुकून से सो भी नहीं सकता। इतना कह अपने हाथ सोना की खुली पीठ पे चलाते हुए अपने होंठ के कॉलर बोन पर रख चूम। वही सोना किसी मूर्ति की तरह खड़ी थी, वह कोई भी हरकत नहीं कर रही थी, क्योंकि सोना अब देव की इन हरकतों की आदत सी हो रही थी। सोना को कोई भी हरकत ना करता देख देव अपना चेहरा ऊपर उठा नाखुश भाव से लो वॉइस में बोला, क्यूटी पाई, मैं चाहता हूँ तुम आज मुझे प्यार कर चूमो। जिसे सुन सोना अपनी आंखें बड़ी कर उसको देख रही थी। I can't wait baby kiss me. जिसे सुन सोना डरते हुए हकला बोली, कोई हमें यहाँ देख लेगा, हमें डर लग रहा है, प्लीज आप यहाँ से पहले थोड़ा दूर चलिए। वही देव को अब गुस्से से आ रहा था। सोना का बार बार उसे मना कर उससे दूर करना उसे पागल बना रहा था। उसके करीब आने के लिए गुस्से से अपने दांत पीसते हुए बोला, आज तक देव खुराना को किसी से भी डर नहीं लगता है, मैं जो करना चाहता वह मैं करके ही रहता हूँ। इतना कह अपने सख्त होठ सोना के मुलायम होठों से जोड़ने को होता है। तभी देव की नजरें सामने चली जाती है, जिसे देख देव की आंखें बड़ी हो जाती है। ओहो शिट, क्योंकि सामने से कबीर अपने कॉमन नाइट वियर में वॉक करते हुए आ रहा था।
साथ ही उसके पीछे चार से पांच गार्ड ब्लैक यूनिफॉर्म में हाथों के गन लिए आ रहे थे। और सबसे बड़ी बात, उनमें से एक गार्ड रोहन का सबसे खास आदमी में से एक था, लक्ष्य, जो रोहन के ना रहते हुए कबीर की प्रोटेक्शन करता था। वही कबीर को अपनी प्रिंसेस के बिना नींद नहीं आए, इसलिए वह उसकी तड़प में सिंघानिया विला आ गया था। ये पोज एरिया हाईली सेक्रेटेड थी, जा इस एरिया के चारों तरफ कबीरा, राजवीर और वंश के आदमी ने प्रोटेक्शन किया हुआ था। आयशा का घर कबीर के घर से सिर्फ पाँच मिनट की दूरी पर ही था। देव हकलाते हुए बोला, बिग ब्रदर यहाँ पर क्या कर रहे हैं? वही सोना कंफ्यूजन से बोली, क्या हुआ आपको? तभी देव सोना की बातों से होश में आता है। वो हर बढ़ाते हुए सोना को ले अपने कार की ओर भागता है। कार के पीछे जा छुप जाता है। ओ ओ शिट, अगर बिग ब्रदर ने देखा ना और साथ ही उस लक्ष्य के बच्चे ने तो पक्का रोहन भाई का चमचा पूरी बात भाई को बता देगा। वही सोना देव के नीचे कार के पीछे छिपी हुए थी। अपना चेहरा ऊपर उठा देव को देख रही थी, जिसके चेहरे में पहली बार उसने डर देखा था, वरना हमेशा ये जलाद उसे डराया करता था। सोना खुद से ही मन में बोली, इस शैतान हवसी पापी राक्षस किसी से भी डर सकता है। वही कबीर अपने पांच गार्ड के साथ सिंघानिया मेंशन के मेन डोर पर आ खड़ा था। वही देव को ये गलत फहमी थी कि कबीर ने उसे नहीं देखा था। कबीर यूं ही ब्लैक एकल किंग नहीं कहा जाता था। उसकी वह बाज जैसी पेनी आंखों से किसी का छूटना आसान नहीं था। वही कबीर फेस एक्सप्रेशंस भावहीन थे। वही कबीर के पीछे खड़ा लक्ष्य खुद से बुदा बुदा बोला, ये छोटा चूहा यहाँ क्या कर रहा है? लगता है रोहन बॉस को चकमा दे यहाँ यह है। लेकिन लक्ष्य उस बात को अभी के लिए इग्नोर कर किसी को फोन करता है। कुछ ही देर में सिंघानिया मेंशन का मेन एंट्रेंस डोर खुल जाता है। गार्डियन अपना सर झुका खड़ा था। वही कबीर सभी को इग्नोर कर सिंघानिया विला के अंदर चला जाता है। वंश इस बात से अनजान था। एलए गार्डियन कबीर की कंपनी एक ब्रांच में से एक थी, जिसे रोहन चलाता था। एलए गार्डियन कंपनी दुनिया के बेस्ट गार्ड वहां के होते थे। कबीर कुछ पल आयशा के कमरे डोर को घूर रूम में एंटर करता है। कबीर कुछ ही दूर चला होगा, तभी कबीर की आंखें छोटी हो जाती है। वह अपने पैरों के नीचे देखता है तो वहाँ काफ़ी सारे चिप्स चॉकलेट के पैकेट्स फेंके हुए थे। कबीर आयशा अस्त व्यस्त पूरे रूम को देख अपने हाथों की मुट्ठी बना लेता है। कबीर अपनी नजरें रूम के चारों ओर घूम आता है। तभी कबीर की नज़र बेड पर जाती है, जहां ब्लैंकेट के अंदर कोई बॉल से आकर का बंद सोया हुआ था।
कबीर अपने लंबे कदम ले बेड की ओर बढ़ाता है। वही कबीर हिलती हुए ब्लैंकेट को घूर के देखते हैं। कबीर अपनी सर्द आवाज में बोला, प्रिंसेस you wake up. जिसे देख ब्लैंकेट गुस्से से पकड़ अपने हाथों से एक झटके में खींच लेती है। लेकिन ब्लैंकेट के अंदर का नज़ारा देख कबीर की आंखें छोटी हो जाती हैं, क्योंकि आयशा बॉल की तरह सिकुड़ बेड पर पेट के बल सोई हुई थी। तभी कबीर बेड पास जा बैठ बोल सी सुकड़ी हुई छोटी सी आयशा को अपनी ओर घूमता है। तभी उसकी आंखें सर्द हो जाती है, क्योंकि इस वक्त आयशा का चेहरा बिल्कुल पीला पड़ चुका था दर्द से।